हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। आज है 30 जुलाई। चलिए आज का देखते हैं करंट अफेयर। तो जो लोग चैनल पर नए हो वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एवं बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए तथा शेयर भी कर दीजिए। और करंट अफेयर के साथ साथ स्टैटिक जीके भी दिया गया है, हर एक प्रश्न का विस्तारपूर्वक व्याख्या की गई है। तो जो लोग अगर नोट्स बनाना चाहें तो नोट्स भी बना सकते हैं। तो चलिए चलते हैं प्रश्न की तरफ। पहला प्रश्न है आपका, चर्चा में रहा कांडला विशेष आर्थिक क्षेत्र किस राज्य में स्थित है? उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात, झारखंड। इसका सही आंसर, इसका सही आंसर होगा गुजरात। गुजरात में कांडला विशेष आर्थिक क्षेत्र जो कि अभी चर्चा में रहा है वो गुजरात में है। भारत का पहला हरित औद्योगिक शहर कौन है? कांडला। और कांडला बंदरगाह का नया नाम क्या है? दीनदयाल उपाध्याय बंदरगाह। और कांडला का उद्देश्य क्या है? निर्यात को बढ़ावा देना। हाल ही हाल ही में किस हड़प्पा स्थल को यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज सूची में शामिल किया गया है? तो रामप्पा मंदिर कहाँ है ये? तेलंगाना में। गुजरात के कितने धरोहर यूनेस्को की सूची में शामिल हैं? तो हैं चार। कौन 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 है वो? वो हैं चंपानेर, रानी का बाग, अहमदाबाद और धौलावीरा। बात की जाए अगर भारत के कितने शहर यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज सूची में शामिल हैं तो हैं दो। कौन कौन? अहमदाबाद, जयपुर। भारत के पहले रेल यूनिवर्सिटी कहाँ खोली जा रही है? तो खोला जा रहा है वो बड़ोदरा। कहाँ पड़ता है ये? गुजरात में। अहमदाबाद किस झील के किनारे स्थित है? तो यह झील है कांकरिया झील। अगर नदी की बात की जाए तो साबरमती नदी के किनारे अहमदाबाद स्थित है। गांधी यात्रा कब प्रारंभ हुई? तो गांधी यात्रा प्रारंभ हुई 12 मार्च 1930 से 6 अप्रैल 1930 तक। यह किस लिए यात्रा प्रारंभ हुई थी? तो नमक कर को तोड़ने के लिए यह यात्रा प्रारंभ की गई थी। भारत का पहला इलेक्ट्रिक सिटी कौन है? वह है केवड़िया। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। हाल ही में किसने राष्ट्रीय महिला ऑनलाइन शतरंज का खिताब जीता है? वंतिका अग्रवाल, अर्पिता मुखर्जी, सीजा से सॉरी श्रीजा सेशाद्री, सौम्या स्वामीनाथन। इसका सही आंसर इसका सही आंसर होगा वंतिका अग्रवाल। वंतिका अग्रवाल ने राष्ट्रीय महिला ऑनलाइन शतरंज का खिताब जीता है।
पहला राजीव गांधी पुरस्कार किसे दिया गया था? तो दिया गया था विश्वनाथ आनंद को। भारत के ग्रैंड मास्टर किसको कहा जाता है? ग्रैंड मास्टर ओ सॉरी विश्वनाथ आनंद को। और अंतर्राष्ट्रीय शतरंज दिवस कब मनाया जाता है? तो 20 जुलाई को। और भारत के पहले ग्रैंड मास्टर कौन थे? तो विश्वनाथ आनंद जी। भारत के नवीनतम ग्रैंड मास्टर कौन है? तो अर्जुन कल्याण। कौन से नंबर के? अड़सठवें नंबर के। और भारत के सबसे युवा ग्रैंड मास्टर कौन है? तो डी मुकेश जी। अब विश्व की बात की जाए अगर विश्व के सबसे युवा ग्रैंड मास्टर, तो सब विश्व के सबसे युवा ग्रैंड मास्टर अभिमन्यु मिश्रा। अब भारत की सबसे सॉरी भारत की पहली महिला ग्रैंड मास्टर कौन है? वो है विजया लक्ष्मी। और अगला है, किस शतरंज खिलाड़ी को बीबीसी सर्वश्रेष्ठ भारतीय महिला खिलाड़ी 2020 चुना गया? तो चुना गया है कोनेरू हम्पी को। चलिए चलते हैं अगला प्रश्न। 28 जुलाई 2021 को किसने दिल्ली पुलिस के आयुक्त दिल्ली पुलिस के आयुक्त के रूप में पदभार ग्रहण किया है? तो यहाँ जगह ये सुबोध होगा, सुबोध सॉरी बना रहे हैं हम, इसके जगह हो जाएगा सुबोध, सुबोध, सुबोध कुमार जायसवाल, प्रवीण सिन्हा, राकेश अस्थाना, बालाजी श्रीवास्तव। तो दिल्ली पुलिस के आयुक्त के रूप में पदभार ग्रहण किसने किया? राकेश अस्थाना ने। राकेश अस्थाना ने किया। अभी ये किसके महानिदेशक थे? तो ये थे बीएसएफ के महानिदेशक, लेकिन अभी इनको एक साल के लिए दिल्ली पुलिस के आयुक्त के रूप में पदभार ग्रहण कर लिए। 31 जुलाई को ये रिटायर होने वाले थे, लेकिन उसके पहले ही इनको पद दे दिया गया। राकेश अस्थाना दिल्ली पुलिस के आयुक्त के रूप में एक वर्ष के लिए पदभार ग्रहण किए हैं। इसके पहले ये बीएसएफ के महानिदेशक थे। ऑपरेशन गर्म हवा तथा ऑपरेशन सर्द हवा, ऑपरेशन गर्म हवा तथा ऑपरेशन सर्द हवा अभियान किसके द्वारा चलाया जाता है? तो यह चलाया जाता है बीएसएफ के द्वारा। नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो के अध्यक्ष कौन है? तो है नासिर कमल। और राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष कौन है इस समय? तो अरुण कुमार मिश्रा। बात की जाए अगर राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की स्थापना कब हुई थी? तो 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे में हुई थी। और पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? एन के सिंह। और पहला अध्यक्ष अगर बात की जाए तो पहला वित्त आयोग का अध्यक्ष कौन था, कौन थे? के सी नियोगी।
और सुरेश पटेल का संबंध किस आयोग से है? तो सतर्क, सतर्कता आयोग से संबंध सुरेश पटेल जी का है। भारत के पहले मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे? तो पहले मुख्य चुनाव आयुक्त थे सुकुमार सेन। और वर्तमान समय में कौन है? सुशील चंद्रा। चुनाव आयुक्त की स्थापना कब हुई थी? 25 जनवरी 1950 को। चुनाव आयुक्त के बारे में किस अनुच्छेद में दिया गया है? तो अनुच्छेद 324 में दिया गया है। चलिए अगला प्रश्न है, अगस्त 2021 में बारहवां संयुक्त अभ्यास इंद्र 21 किन दो देशों के बीच आयोजित किया जाएगा? अगस्त 2021 की बात की जा रही है। भारत मंगोलिया, भारत रूस, भारत मालदीव, भारत इंडोनेशिया। इसका सही आंसर, इसका सही आंसर होगा भारत और रूस। भारत और रूस के बीच बारहवां संयुक्त अभ्यास इंद्र 21 अगस्त में आयोजित किया जा रहा है। चलिए चलते हैं, इसकी व्याख्या देखते हैं। इसका आयोजन रूस के किस एरिया में या किस इलाके में? वोल्गोग्राद में किया जाएगा। हाल ही में कटलैस, कटलैस युद्धाभ्यास में भारत की तरफ से कौन सा जहाज शामिल है? तो शामिल है आईएनएस तलवार। अगर बात की जाए कुडनकुलम परमाणु संयंत्र कहाँ स्थित है? यह स्थित है तमिलनाडु में। कुडनकुलम परमाणु संयंत्र किसकी सहायता से स्थापित किया गया था? किस देश की सहायता से? तो रूस देश की सहायता से। कैगा परमाणु संयंत्र कहाँ है? तो है कर्नाटक में। अब बात कर लें युद्धाभ्यास की, तो एलिफेंट युद्धाभ्यास किसके बीच होता है? भारत और मंगोलिया के बीच। एकुवेरिन युद्धाभ्यास किसके बीच? भारत और मालदीव के बीच। शक्ति युद्धाभ्यास किसके बीच? भारत और इंडोनेशिया के बीच। समुद्र शक्ति युद्धाभ्यास किसके बीच? भारत और इंडोनेशिया के बीच। मित्र शक्ति युद्धाभ्यास किसके बीच? भारत और श्रीलंका के बीच। शक्ति युद्धाभ्यास किसके बीच? भारत और फ्रांस के बीच। वज्र प्रहार युद्ध अभ्यास किसके बीच? भारत और अमेरिका के बीच। अलनगा युद्ध अभ्यास किसके बीच? भारत और ओमान के बीच। तो इसको आप लोग याद कर लीजिए, इसमें से एक जरूर एग्जाम में फंसेगा। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। हाल ही में कौन सा शहर, हाल ही में कौन सा शहर ड्रिंक फार्म टैप सुविधा प्रदान करने वाला पहला शहर बन गया है? उदयपुर राजस्थान, पुरी ओडिशा, आरा बिहार, करनाल हरियाणा। तो इसका सही आंसर, इसका सही आंसर होगा आपका पुरी ओडिशा।
हर घर जल वाला पहला राज्य कौन सा है? गोवा। और बात की जाए अगर प्रोजेक्ट बोल्ड अभियान, ये कहाँ शुरू हुआ है? उदयपुर, राजस्थान में। और ग्राम उजाला कार्यक्रम अभियान आरा, बिहार में। ऑक्सीजन ऑन व्हील्स कहाँ शुरू किया गया है? तो करनाल, हरियाणा में। ब्लैक पैगोडा किसे कहा जाता है? तो कहा जाता है कोणार्क मंदिर कहाँ स्थित है? कर्नाटक में। यह मंदिर सौ प्रतिशत सौर ऊर्जा से चलने वाला मंदिर है। अगर आगे बात की जाए तो ऑपरेशन ओलोविया का संबंध किससे है? तो यह संबंध है ओलिवेरी डले कछुआ से। यास चक्रवात, यास चक्रवात का नाम किसने दिया या किस देश ने दिया? तो दिया ओमान देश ने। भीतरकनिका राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? स्थित है ओडिशा में। सिमलीपाल राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? ये भी ओडिशा में। अगर बात करें भारत की सबसे युवा सांसद कौन है? तो है चंद्रानी मुर्मू। ये कहाँ की? ओडिशा के ही। और कौन सी लोकसभा में? सत्रहवीं लोकसभा में। अगर बात करें राष्ट्रीय चावल अनुसंधान कहाँ स्थित है? तो स्थित है कटक, कहाँ? ओडिशा में ही। यह किस नदी के किनारे स्थित है? यह महानदी के किनारे स्थित है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रतिवर्ष विश्व हेपेटाइटिस दिवस कब मनाया जाता है? 27 जुलाई, 5 अगस्त, 31 जुलाई, 28 जुलाई। इसका सही आंसर, इसका सही आंसर होगा 28 जुलाई। 28 जुलाई को प्रतिवर्ष विश्व हेपेटाइटिस दिवस मनाया जाता है। हेपेटाइटिस का मतलब क्या हुआ? हेपेटाइटिस का मतलब होता है लीवर में सूजन आना। लीवर में अगर सूजन आ गया तो उसका मतलब है आपको किसकी बीमारी है? हेपेटाइटिस की। हेपेटाइटिस की खोज किसने किया था? तो हेपेटाइटिस की खोज किया था ब्लूमबर्ग ने। इन्होंने ही हेपेटाइटिस के टीका का भी खोज इन्होंने किया था या इन्होंने ही इसका टीका भी बनाया था। अगर बात करें 2020 में चिकित्सा नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया? तो वह दिया गया जे आल्टर, माइकल हाफ्टन और चार्ल्स एम राइस को दिया गया। चलिए जुलाई में कुछ महत्वपूर्ण दिवस की बात कर लेते हैं। तो जुलाई में कुछ महत्वपूर्ण दिवस जैसे डॉक्टर दिवस का मनाया जाता है, एक जुलाई को मनाया जाता है। अमेरिका स्वतंत्रता स्वतंत्रता दिवस का मनाया जाता है चार जुलाई को। विश्व जनसंख्या दिवस ग्यारह जुलाई को मनाया जाता है। नेल्सन मंडेला दिवस अठारह जुलाई को मनाया जाता है। कारगिल विजय दिवस छब्बीस जुलाई को मनाया जाता है। और बात करें अगर अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस तो यह मनाया जाता है उनतीस जुलाई को। अगर बात करें वर्तमान में भारत में कुल कितने बाघ हैं, तो कुल बाघ हैं दो हज़ार नौ सौ सड़सठ प्रेजेंट टाइम पे भारत में बाघ हैं।
चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। 26 जुलाई 2021 को किस राज्य सरकार ने देवारण्य योजना लॉन्च किया है? तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार। तो इसका सही आंसर, इसका सही आंसर होगा आपका मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश सरकार ने देवारण्य योजना लॉन्च किया है। हर घर औषधि योजना कहाँ की है? यह है राजस्थान की। अब भारत का सबसे स्वच्छ शहर अगर बात करें तो इंदौर, मध्य प्रदेश। अफ्रीका से बाघों को भारत के किस राष्ट्रीय उद्यान में लाया जाएगा? यह लाया जाएगा क्रोनो नेशनल पार्क। कहाँ पड़ता है यह? मध्य प्रदेश में। और वृक्षारोपण को बढ़ाने के लिए मध्य प्रदेश सरकार ने कौन सी योजना आरंभ की है? वह योजना आरंभ की है अंकुर योजना। और झंडा सत्याग्रह समारोह का भव्य आयोजन कहाँ किया गया? यह किया गया जबलपुर, मध्य प्रदेश। जबलपुर किस नदी के किनारे है? तो यह है नर्मदा नदी के किनारे। भारत में वन क्षेत्र की दृष्टि से और बाघों की संख्या की दृष्टि से, वन क्षेत्र की दृष्टि से और बाघों की संख्या की दृष्टि से कौन सा राज्य प्रथम स्थान पर है? तो मध्य प्रदेश। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यह। ओंकारेश्वर सॉरी ओंकारेश्वर बांध किस नदी पर स्थित है? यह भी नर्मदा नदी पर स्थित है। चलिए अगला प्रश्न है आपका। अगला प्रश्न है 27 जुलाई 2021 को जारी वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक में वर्ष 2021 के भारत विकास अनुमान को कितने सॉरी बारह प्रतिशत पाँच बारह दशमलव पाँच प्रतिशत से घटाकर कितना कर दिया गया है? बारह दशमलव पाँच प्रतिशत से घटाकर कितना कर दिया गया है? नौ दशमलव पाँच प्रतिशत, सात दशमलव छः प्रतिशत, आठ दशमलव पाँच प्रतिशत, छः दशमलव सात आठ प्रतिशत। इसका सही आंसर, इसका सही आंसर होगा आपका नौ दशमलव पाँच प्रतिशत। बारह दशमलव पाँच प्रतिशत से घटाकर कितना कर दिया गया है? नौ दशमलव पाँच प्रतिशत। वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक कौन जारी करता है? यह जारी करता है आईएमएफ। और ease of doing business report कौन जारी करता है? यह जारी करता है वर्ल्ड bank. इसमें भारत की कौन सी रैंक है? तो यह है तिरसठवीं रैंक। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में भारत की कौन सी रैंक है? तो वह है अड़तालीसवां रैंक। बात करें अगर ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स कौन जारी करता है? यह जारी करता है यूएनडीपी। इसमें भारत की कौन सी रैंक है? एक सौ इकतीसवां रैंक है। आईएमएफ का नवीनतम देश कौन सा है? अंडोरा। कौन से नंबर का है ये? एक सौ नब्बेवां। आईएमएफ की मुद्रा कौन सी है? वो है एसडीआर। एसडीआर का full form special drawing right. उसके बाद बात करें अगर लोकतंत्र सॉरी लोकतंत्र सूचकांक में लोकतंत्र लोकतंत्र अरे हम्म। लोकतंत्र सूचकांक में भारत की कौन सी रैंक है? तो है तिरपनवीं रैंक। आईएमएफ का मुख्यालय कहाँ है? वाशिंगटन डीसी। कहाँ है यह? वाशिंगटन डीसी, यह है अमेरिका में। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। 28 जुलाई 2021 को कर्नाटक के नए मुख्यमंत्री के रूप में किसने शपथ ली? बी एस येदियुरप्पा, बसवराज बोम्मई, किशन रेड्डी, अरुण सिन्हा। तो इसका सही आंसर, इसका सही आंसर होगा बसवराज बोम्मई। बसवराज बोम्मई ये कर्नाटक के नए मुख्यमंत्री हैं, जो कि अभी 28 जुलाई को इन्होंने शपथ लिया। इक्कीसवें नंबर के हैं, तो इनका नंबर है तेईसवां नंबर, तेईसवां नंबर इनका है। किसके जगह आए हैं? तो ये आए हैं बी एस येदियुरप्पा। इसके पहले यही मुख्यमंत्री थे। तो ये बसवराज बोम्मई प्रेजेंट टाइम पर कर्नाटक के नए मुख्यमंत्री हैं। चलिए चलते हैं, बात कर लें अगर कर्नाटक के राज्यपाल कौन है तो थावरचंद गहलोत। उत्तराखंड के नए मुख्यमंत्री कौन है? पुष्कर धामी। असम के नए मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा। केरल के नए मुख्यमंत्री पिनरई विजयन। पुडुचेरी के नए मुख्यमंत्री रंगास्वामी। कर्नाटक का नवीनतम जिला कौन सा है? विजयनगर। कर्नाटक का राष्ट्रीय उद्यान कौन कौन है? बांदीपुर, नागरहोल और बन्ने बन्नेरघट्टा। और विरूपाक्ष मंदिर कहाँ स्थित है? यह भी स्थित है कर्नाटक में ही। चलिए चलते हैं, अंतिम प्रश्न है आपका। 27 जुलाई 2021 को कौन सा देश ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीतने वाला सबसे छोटा देश बन गया है? ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीतने वाला सबसे छोटा देश बन गया है कौन? लिचेंस्टीन, लग्जमबर्ग, बहामास, बरमूडा। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा बरमूडा। बरमूडा जो है ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीतने वाला सबसे छोटा देश बन गया है। बरमूडा से कितने खिलाड़ी गए थे? दो गए थे, दो गए थे, जिसमें से एक खिलाड़ी कौन सा गोल्ड लाया था, गोल्ड मेडल प्राप्त किया। चलिए, बरमूडा सबसे छोटा देश बन गया है। इसकी राजधानी क्या है? हैमिल्टन। यह किसके अधीन है यह देश? यह है इंग्लैंड के अधीन। बरमूडा का कौन सा खिलाड़ी स्वर्ण पदक जीता? फ्लोरी डफी ने। टोक्यो ओलंपिक का पहला स्वर्ण पदक किसने जीता? तो यान चियान, चीन के रहने वाले। अगर बात करें टोक्यो ओलंपिक का शुभंकर क्या है? तो शुभंकर है मेरा ताइबा।
अब मीराबाई चानू ने टोक्यो ओलंपिक में कौन सा पदक जीता है? तो जीता है सिल्वर, चांदी, जिसे बोलते हैं सिल्वर, हिंदी में बात करें तो चांदी। और स्केट बोर्डिंग में पहला स्वर्ण पदक किसने जीता? मोमोज, जो कि बताए थे कल ही आप लोगों को, तेरह वर्ष तीन सौ तीस दिन की हैं। तो ये हुई आपकी आज के करंट अफेयर। अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो चैनल को प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिए। पूरा वीडियो देखने के लिए आप लोग धन्यवाद। पूरा वीडियो देखने के लिए आप लोगों को धन्यवाद। तो आप लोग नोट्स ज़रूर बनाइए। नोट्स बनाएंगे तो आप लोगों को दोबारा पढ़ने में आसानी होगी और जल्दी तैयार भी होगा, क्योंकि हर प्रश्न में आपको स्टैटिक जीके भी दिया, दिया गया है। तो चलिए मिलते हैं अगले दिन नए वीडियो में एक नई ऊर्जा के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।